हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। कक्षा दस के जितने भी छात्र 2025 में बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उन सभी के लिए 2025 का हिंदी का वायरल पेपर आप सभी को कराने वाले हैं। देखिए, आप सभी को पूरे संपूर्ण पेपर का आप सभी को कराने वाले हैं, ये देख सकते हैं, यहाँ पे देख लीजिए आप सभी, ये जितने भी हैं आप सभी को जितने भी क्वेश्चन हैं जो आपके 2025 में आने वाले हैं, सभी प्रश्नों को यहाँ पे कराने वाले हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और एक काम कीजिएगा कि जितने भी प्रश्न कराएंगे इन सभी का एक पतला सा नोट्स बना लीजिए, ठीक है। आप हिंदी का बना लीजिए, ठीक है, गणित का बना लीजिएगा और विज्ञान, यानी जितने भी छह विषय आपका बोर्ड के एग्ज़ाम में आएंगे उनका क्या करना है, आप एक पतला सा नोट्स बनाना है और जितने भी प्रश्न कराएंगे उन सभी प्रश्नों को एक जगह लिख लीजिएगा। आज आप सभी को संपूर्ण पेपर का हल कराएंगे, आपको दिखाए भी हैं कि देख सकते हैं कि आपको पूरा कितना डिटेल में कराने वाले हैं ना, तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, जब आप बोर्ड के एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपको क्या होगा कि इस प्रकार से प्रश्न पत्र मिलेगा, ठीक है। एकदम ये मान लीजिएगा एकदम रियल है, ठीक है, इसको फेक मत समझिएगा, एकदम रियल पेपर ये है आपका। जब आपको पेपर मिलेगा तो यहाँ पे समय लिखा रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय लिखा रहता है और जो आपका पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहता है। अब यहाँ पे जो यहाँ पे नोट है यही आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे देखिए नोट है, आपको क्या करना है कि प्रारंभ का जो पंद्रह मिनट रहेगा परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जाता है। इसके साथ में यहाँ कुछ निर्देश दिए जाते हैं, इस निर्देश को आप देखिए। यहाँ पे क्या है कि सभी प्रश्न यानी जितने भी प्रश्न रहेगा इसको करना आपके लिए अनिवार्य होता है। दूसरा निर्देश है कि ये प्रश्न पत्र आपका जो होगा दो खंड में, खंड अ और खंड ब में विभाजित होगा। खंड अ जो होता है उसमें आपका एक से लेकर बीस बहुविकल्पी प्रश्न पहले पूछे जाएंगे और उसका उत्तर आपको एम आर सीट पर करना रहेगा। ये ओ एम आर सीट आपको बोर्ड के एग्जाम में मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए खंड अ जो होता है उसमें जो आपके ओ एम आर सीट पर बहुविकल्पी प्रश्नों को करना है, तो ध्यान दीजिएगा, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, इस निर्देश को आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि ओ एम आर जो होता है, एक बार यदि आप ओ एम आर सीट भर देते हैं तो उस पर आपको किसी प्रकार का कट नहीं लगाना है, न इरेजर का प्रयोग कर सकते हैं, न वाइटनर का प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ओ एम आर सीट भरते समय आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद है आपका प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित किए जाएंगे, यानी कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है सभी प्रश्न के सामने नंबर लिखा होगा। खंड ब जो होगा पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहता है। खंड ब में सभी प्रश्न के उत्तर एक साथ ही आपको करना रहेगा, ठीक है।
प्रथम प्रश्न से प्रारंभ कीजिए, अंतिम प्रश्न तक करते जाइए। जो प्रश्न ना आता उस पर आपको समय नष्ट नहीं करना है। ये आपके कुछ सामान्य जो निर्देश थे आप सभी को बताए हैं। चलिए प्रश्न आपको दिखाते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ, ठीक है। आपको संपूर्ण पेपर का हल कराने वाले हैं ना फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, तो हम संपूर्ण पेपर का हल देखिए। देखिए यहाँ पर क्या है, बहुविकल्पी प्रश्न है। पहला प्रश्न आपसे क्या है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक थे? आपको बताना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है किस युग के लेखक हैं। शुक्ल युग, द्विवेदी युग, शुक्लोत्तर युग, भारतेंदु युग। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि देखिए यहाँ पे क्या है आपका शुक्ल युग। इससे आप पता कर सकते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक थे, तो ये थे आपके शुक्ल युग के। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखिए, ठीक है। दूसरा प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा कि गबन किस विधा की रचना है, यानी गबन बताना है किस विधा की रचना है। ऑप्शन है ये एक नाटक है, एकांकी है, उपन्यास है या कहानी है। देखिए इसका एक पतला सा नोट्स आप जरूर बनाइएगा और सभी प्रश्न जितने करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर लिख लीजिएगा। तो गबन क्या है, एक प्रकार का उपन्यास है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि गबन एक उपन्यास है। अगला प्रश्न देखिए, कंकाल के लेखक कौन है? तो ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है। कंकाल के लेखक के बारे में पूछा है कौन है, तो मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, जयशंकर प्रसाद जी हैं, निराला है या रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो कंकाल के जो लेखक है जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप चौथा नंबर का कि कलम का सिपाही कृति है, यानी कि कलम का जो सिपाही है किसके द्वारा लिखा गया है ये आपको बताना है। ऑप्शन है धर्मवीर भारती की है, अज्ञेय जी की है या जैनेन्द्र की है या अमृत राय की है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कलम का जो सिपाही है ये जय अमृत राय के द्वारा लिखा गया है। तो देखिए यहाँ पे अमृत का राय कहाँ पे है, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि कलम का जो सिपाही है अमृत राय की है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। अगला प्रश्न पांचवा नंबर का देखिए, शुक्ल युग की समय अवधि है। देखिए ये जो क्वेश्चन बना है एक एक नंबर का प्रश्न है, वही इसके सम्मुख प्रश्न का अंक निर्धारित किया गया है ना। तो यहाँ पे क्या है कि शुक्ल युग की समय अवधि क्या मानी जाती है, उन्नीस सौ ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ अट्ठारह माना जाता है, या उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी तक माना जाता है, या उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ तिरालीस तक माना जाता है, या अठारह सौ पचास ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ तक माना जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो शुक्ल युग की जो समय अवधि माना जाता है उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी से लेके उन्नीस सौ अड़तीस तक का जो बीच का समय है उसे शुक्ल युग का समय अवधि माना जाता है। तो यहाँ पे देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, साकेत रचना है, साकेत किसकी रचना है?
महादेवी वर्मा जी की है, सुमित्रानंद पंत की है, या जयशंकर प्रसाद की है, या मैथिली शरण गुप्त की है। देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको आ रहा हो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं पहले से, ठीक है। देखिए साकेत किसकी रचना है? ये है आपकी मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। तो साकेत किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, महादेवी वर्मा कवयित्री है, यानी महादेवी वर्मा के बारे में बताना है कि किस युग की कवयित्री मानी जाती हैं। प्रगतिवादी युग की मानी जाती हैं, द्विवेदी युग की, छायावादी युग की, या प्रयोगवादी युग की। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि महादेवी वर्मा जो हैं ये एक छायावादी युग की कवयित्री हैं। किस युग की हैं? छायावादी युग की। यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ देखिए आठ नंबर का कि गंगा लहरी रचना है, यानी गंगा लहरी जो किसके द्वारा लिखा गया है आपको ये बताना है। पद्माकर की है, बिहारी की है, भूषण की है, या मतीराम की है। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जो गंगा लहरी है ये पद्माकर जी की रचना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न आपका है, आधुनिक काल की समय अवधि मानी जाती है, यानी आधुनिक काल की समय अवधि क्या मानी जाती है, ठीक है। तो देखिए आधुनिक काल की जो समय अवधि मानी जाती है अठारह ईस्वी से लेकर अब तक का जो समय चल रहा है वह आधुनिक काल की समय अवधि मानी जाती है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह ईस्वी से लेकर अब तक का जो समय है आपका आधुनिक काल की समय अवधि मानी जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखिए दस नंबर का जो प्रश्न है कि महादेवी वर्मा की रचना है, यानी महादेवी वर्मा है इनकी रचना कौन सी है। यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिए, कौन सी नहीं है पूछा है ना, कौन सी है ये नहीं पूछा आपसे, कौन सी रचना नहीं है। ऑप्शन पढ़िए, निहार है, सांध्या गीत है, युगांत है, दीप शिखा है। यहाँ महादेवी वर्मा की जो रचना है एक निहार है, यानी कि महादेवी वर्मा के द्वारा जो लिखा गया है निहार लिखा गया है, संध्या गीत लिखा गया है, दीप शिखा लिखा गया है, जबकि ये युगांत है, महादेवी वर्मा की रचना नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, हास्य रस का अस्थायी भाव बताना है। तो देखिए हास्य रस का अस्थायी भाव याद रखिएगा, हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होता है? हास होता है। क्या होता है? हास होता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अगला देखिए सभी प्रश्नों का एकदम तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। यही 2025 में आपको पेपर में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। आप इन सभी प्रश्नों को एकदम रट लीजिए, एकदम याद कर लीजिए। अगला देखिए है कि पीपर पात सरिस मंडोला, उपयुक्त पंक्ति में आपको अलंकार बताना है कि इसमें अलंकार कौन सा है। तो पीपर पात सरिस मंडोला जो है इसमें आपका जो है उपमा अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है।
ये आपके सामने अगला प्रश्न है। यहाँ सोरठा छंद में चरण बताना है कि सोरठा छंद में कितना चरण होता है। तो ध्यान दीजिएगा जो सोरठा और छंद होता है, ठीक है, इसमें टोटल कितने चरण होते हैं? टोटल चार चरण होते हैं। कितने चरण होते हैं सोरठा और छंद में? चार चरण। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए आपका सवाल है चौदह नंबर का कि उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, ठीक है। देखिए उपसर्ग का मतलब होता है कि कोई शब्द जो होता है उसमें कौन सा शब्द जुड़ा होता है। देखिए जैसे इसका संधि विच्छेद करेंगे तो क्या बनेगा? उप प्लस देश हो जाएगा। क्या है? उप प्लस देश हो जाएगा। तो इसमें प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है? उप। तो इसका उपसर्ग कौन सा होगा? उप होगा। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रत्येक के भेद यानी प्रत्येक के कितने भेद हैं? तो प्रत्येक के टोटल दो भेद होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देखिए यहाँ पे, हानि लाभ में समास है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा कि हानि लाभ में समास पूछा है। तो यहाँ पे देखिए जब आपको हानि लाभ और इसमें हलंत इस तरह लगा होता है तो यहाँ पे हमेशा कौन सा समास होता है? द्वंद्व समास होता है। कौन सा समास होगा आपका? द्वंद्व समास। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी प्रकार से आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि माता पिता में, माता पिता में कौन सा समास है। आप इसका कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखिएगा कि माता पिता जो होता है इसमें कौन सा समास आपका आता है, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न जो है, मछली का आपको पर्यायवाची बताना है कि मछली का पर्यायवाची क्या होगा। द्विज होगा, मीन होगा, रसना होगा या मूढ़ होगा। देखिए मछली का याद रखिएगा, मछली का जो पर्यायवाची होता है मीन होता है। क्या होता है मछली का पर्यायवाची? मीन। इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, यद्यपि में कौन सी संधि है? आपको यहाँ पे यद्यपि में बताना है कि कौन सी संधि है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यद्यपि में जब आधा द मिल जाए और आधा त मिले, ठीक है, तो उसमें हमेशा आपका यण संधि होता है। कौन सी संधि होगा? यण संधि होता है, ठीक है। जब यद्यपि में आपका आधा द मिले, आधा त मिले, आधा य मिले, तो वहाँ पे जो संधि होता है यण संधि होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप यहाँ पे क्या है कि मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति और बहुवचन रूप आपको बताना है कि जो द्वितीय मधु है, मधु में कौन सी विभक्ति और बहुवचन के रूप में बताना है। किस विभक्ति में बताना है? द्वितीय विभक्ति में। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि मधु का जो द्वितीय विभक्ति होता है वो होता है आपका मधुने। क्या होता है? मधु। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मधुनी होता है। क्या होता है? मधुनी। मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति में मधुनी होता है और बहुवचन रूप में क्या होता है? मधुनी होता है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, मधुनी। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आप, अगला है कि पठताम धातु का वचन एवं पुरुष बताना है कि पठताम जो है इसमें कौन सा धातु है और कौन सा पुरुष है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो पठताम होता है उसमें प्रथम पुरुष होता है और द्वितीय वचन होता है। क्या होता है? धातु कौन सा होता है? प्रथम पुरुष होता है और वचन कौन सा होता है आपका? द्वितीय वचन होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये था आपका 20 बहुविकल्पी प्रश्न जिसका आंसर आपको कहाँ पे देना था? ओ एम आर सीट पर देना था। अब यहाँ से प्रारंभ होता है आपका खंड ब, ठीक है। अब यहाँ देखिए खंड ब जो है इसमें 50 अंक का वर्णनात्मक प्रश्न आता है, यानी लिखित प्रश्न रहेगा, ठीक है, जिसे उत्तर पुस्तिका पे आपको लिखना रहता है। आपको बताने वाले हैं कि उत्तर पुस्तिका पे आप प्रश्न को बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखें जिससे एग्जामिनर आपका बोर्ड के एग्जाम में एक नंबर भी न काटे। आपको पूरा डिटेल में लिख के व्याख्या करके भी साथ में बताने वाले हैं, ठीक है। यह आपका वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा। चलिए प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपका पहला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। टोटल कितने नंबर का ये प्रश्न है? छह नंबर का है, ठीक है। अब देखिए इस पे संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछे जाते हैं। पहले आप इसको देख लीजिए क्या है। आज हम इसी निर्मल शुद्ध शीतल और स्वास्थ्य अमृत की तलाश में हैं और हमारी इच्छा, अभिलाषा और प्रयत्न यह है कि वह इन सभी अलग-अलग बहती हुई नदियों में अभी भी उसी तरह बहता रहे और उनको वह अमर तत्व देता रहे, जो जमाने के हजारों थपेड़ों को बर्दाश्त करता हुआ भी आज हमारे अस्तित्व को कायम रखते हुए और रखेगा। देखिए यहाँ पे हमारी इच्छा, अभिलाषा, प्रयत्न, ये इच्छा हुआ, अभिलाषा हुआ, इसको जब ध्यान से पढ़ेंगे कि आपका देखिए इसी पढ़ने से आपको पता चल जाएगा कि आपकी एक संस्कृति की बात करता है। किसकी बात करेगा? आपके एक संस्कृत की बात करेगा। और आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा जब ये संस्कृत की बात करता है तो आपका पाठ का नाम क्या है? पूरा भारतीय संस्कृति है। क्या है? भारतीय संस्कृति। इससे आप पढ़ के पढ़ने पर तो पाठ का नाम आप पता कर सकते हैं कि पाठ का नाम क्या है, तो आपको समझ में आ गया होगा पाठ का नाम क्या है। फिर इसके अलावा जब आपको भारतीय संस्कृति पाठ का नाम पता चल जाएगा तो आपको तुरंत याद होना चाहिए कि किसके द्वारा लिखा गया है। ये लिखा गया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। किसके द्वारा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। तो दो चीज़ यहाँ से आपको कन्फर्म हो गया कि पहले नंबर आपको पाठ का नाम पता चल गया और किसके द्वारा लिखा गया, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। ये चीज़ समझ में आ गया आपको ना। अब देखिए जब समझ में आ गया तो इससे संबंधित जो प्रश्न पूछा जाता है बोर्ड के एग्जाम में, आपको इसको बोर्ड के कॉपी में लिखना कैसे है।
यहाँ पे देखिए आपका क्या है कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है। अब देखिए आपको जो संदर्भ लिखना रहता है बोर्ड के एग्जाम में अपने कॉपी पे कैसे लिखे हैं कि एग्जामिनर आपका एक भी नंबर ना काटे। तो चलिए देखिए आपको बताते हैं, पहले एक बार सुन लीजिए तब इसको आपको बताएंगे कि कॉपी पे लिखना कैसे है और प्रश्न का उत्तर आप कैसे डालेंगे। पहले लिखेंगे गद्यांश और संदर्भ। देखिए कैसे लिखा जाता है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी खंड गद्य खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। बस इतना चीज लिखना। अब देखिए इसको जैसे आप पेपर पर कैसे लिखेंगे, बोर्ड के एग्जाम में एक नंबर न भी ना कटे, एकदम साफ सुथरा लिखना है, जैसे बता रहे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा। पहले नंबर तो खंड ब वाला प्रश्न हल कर रहे हैं तो यहाँ पे लिखिएगा खंड ब। खंड ब लिखने के बाद आप बगल में लिख सकते हैं वर्णात्मक प्रश्न, या इसके नीचे भी लिख सकते हैं वर्णात्मक प्रश्न लिख सकते हैं, यानी कि ये वर्णात्मक प्रश्न है तो आप इसको लिख सकते हैं। फिर इसके बाद आप क्या करेंगे, लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या वन, यानी वन वाला कर रहे हैं तो प्रश्नोत्तर संख्या वन लिखिएगा। इसके बाद जिसका आपको, जिस गद्यांश का आपको क्या करना है, व्याख्या करना है, जैसे देख लीजिए यहाँ पे है आज इस, आज हम इसी निर्मल, तो आप क्या कीजिएगा स्टार्टिंग के दो शब्द को ले लीजिए, आज हम, तो यहाँ पे लिखिएगा आज हम, फिर इसके बाद डॉट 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 करते हुए लास्ट के एक दो शब्द लिखिए, लिख लीजिएगा कि रखिएगा, तो यहाँ पे लास्ट के एक दो शब्द लिख लीजिएगा, जिससे पता चल जाए एग्जामिनर को कि किसका आप संदर्भ व्याख्या कर रहे हैं। ठीक है, अब देखिए जैसे प्रश्न ये है आपका, इसका कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए पहले नंबर प्रश्न यहाँ पे एक डालिएगा और यहाँ पे संदर्भ हेडिंग बनाइएगा, और बनाने के बाद देखिए आपको लिखना क्या है, सिर्फ एक संदर्भ याद कीजिए, किसी भी गद्यांश आ गया चाहे पद्यांश आ गया, यही आपको गद्या संदर्भ लिखना रहता है, बार बार यही लिखना है। बस आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको पाठ का नाम याद रखना पड़ेगा और उसके साथ में क्या याद रखना पड़ेगा कि किसके द्वारा ये लिखा गया है, लेकिन सबके लिए संदर्भ इसी तरह सेम टू सेम इसी तरह लिखना है। देखिए संदर्भ कैसे लिखेंगे, लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी। जब हिंदी लिखिएगा इसको क्या कीजिएगा कि ब्लैक पेन से लिखिएगा, जिसे देखने में ये आकर्षित लगे। ठीक है, हिंदी हो गया। गद्य खंड के अब पाठ का नाम जब याद लिखिएगा तो इसे भी आप क्या कीजिएगा कि ब्लैक पेन से ही लिखिएगा, भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। इसके जो लेखक है कौन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो जो लेखक का नाम रहेगा इसे भी ब्लैक पेन से लिख लीजिएगा। और देखिए जब इस प्रकार से लिख के आएंगे तो एग्जामिनर एक नंबर भी जो काटने वाला होगा वो भी नहीं काटेगा। ठीक है, तो आप लिखिएगा प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी गद्य खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। इतना लिख लेंगे। तो एक प्रश्न का आंसर जब देंगे तो इस पर दो नंबर मिलेंगे, इसलिए कि टोटल जो है आपका छः नंबर का है, तो तीन प्रश्न पूछा गया है तो दो दो नंबर में ये बढ़ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपसे पूछा है गद्यांश के रेखांकित अंश की अंश का भाव स्पष्ट कीजिए। अब भाव स्पष्ट करना देखिए कैसे, यहाँ पे है आपका, देखिए रेखांकित यहाँ से लेके यहाँ तक किया है। जैसे यहाँ पे है, आज हम इसी निर्मल शुद्ध शीतल और स्वास्थ्य अमृत की तलाश में हैं। तो इसी का क्या करना है आपको, व्याख्या करना है। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे आप लिखेंगे कि लेखक का कहना है, यानी लेखक क्या कहना चाहिए। ये जितने भी गद्यांश रहेंगे ना, सब में पहले यही शब्द आपको लिखना है कि लेखक का कहना है कि। अब इतना लिखने के बाद आपको जैसे पाठ का नाम याद है तो पाठ के नाम के आधार पर लिखेंगे कि भारतीय संस्कृति रूपी विशाल सागर में आकर, ठीक है, विशाल सागर में आकर गिरने वाली, जैसे जाति हुआ, भारतीय संस्कृति में यही सब आएगा ना कि जाति, धर्म, भाषा, आपके विविध नदियाँ एक साथ मिलती है। यानी कि आपको जो भार क्या होता है, जाति हुआ, धर्म हुआ, ये सब एक नदियों के रूप में तुलना किया गया है, ठीक है। फिर इसको क्या कहा गया है आगे कि ये नदियाँ आप विविध नदियों में एकता रूपी जाल अमृत की तरफ प्रभावित हो रहा है। तो इस तरह आपको क्या करना रहेगा, व्याख्या करना रहेगा। अब देखिए इसको कॉपी पे लिखेंगे कैसे, तो देखिए आप पहले नंबर यहाँ पर जो सेकेंड है सेकेंड डालिएगा और रेखांकित अंश की व्याख्या ब्लैक पेन से लिखिएगा। लिखने के बाद देखिए आप कैसे इसकी व्याख्या करेंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे, लेखक का कहना है कि भारतीय संस्कृति रूपी विशाल सागर में, ठीक है, आकर गिरने वाली जाति, धर्म, भाषा आदि रूपी विविध नदियों में एकता रूपी जल, ठीक है, अमृत की तरह प्रभावित हो रहा है। परंतु आज, ठीक है, यह एकता रूपी जाल विभिन्न कारणों से दूषित हो रहा है। हमें आज भी उस अमृत का, ठीक है, अमृत तत्व की तलाश है जो सदियों पूर्व प्रभावित होता था। यानी कि आपको भारतीय संस्कृति के बारे में धर्म हुआ, जाति हुआ, नदियों की तरह एक जगह मिलता है, लेकिन ये वर्तमान समय में आप सभी को पता है कि समाज में कौन सी घटना घट रही है भारतीय जाति, धर्म, भाषा को लेते हुए। ये विभिन्नता आपको देखने के लिए मिल रहा है। इसी को अपने भाषा में क्या करना है, लिखना रहता है। समझ में आ गया होगा। आप इसका नोट्स लिख सकते हैं एकदम ध्यान से, और जैसे लिखें इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में कॉपी को लिख के आइएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं। अगला प्रश्न यहाँ देखिए, लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व किस कारण से आज भी कायम है, यानी किस कारण से ये आज भी कायम माना जाता है। तो देखिए हमारा जो अस्तित्व, लेखक देखिए कैसे लिखेंगे, तो लिखेंगे लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व भारतीय जो संस्कृति है उसके आधार पर आज भी कायम माना जाता है। यानी देखिए भारत में जो होता है आप सभी को पता है, धर्म हुआ, ठीक, विभिन्न प्रकार के धर्म के लोग, विभिन्न प्रकार के भाषाई लोग भारत में रहते हैं। वही भारतीय संस्कृति के आधार पर आज भी क्या माना जाता है, आपका अस्तित्व का माना जाता है। इसको कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कैसे लिखना है आपको। यहाँ पे सेकंड डालिएगा, इसका लिखिएगा लेखक के अनुसार। देखिए जब भी किसी भी गद्यांश हो चाहे पद्यांश हो, जब भी आपको व्याख्या करना है किसी चीज़ का तो यहाँ पे लिखेंगे लेखक के अनुसार। हमेशा लिखना है लेखक के अनुसार, लेखक के अनुसार लिखेंगे। लेखक के अनुसार हमारा अस्तित्व भारतीय संस्कृति की एकता के कारण आज भी कायम है। इतना आपको लिखना रहेगा, समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये था आपका इतना प्रश्न का आंसर, जैसे आपको पता है इस तरह लिखते हैं तो पूरा टोटल छः नंबर मिलेगा, एक नंबर भी एग्जामिनर आपका काटने वाला नहीं है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है अथवा, जब अथवा लिखा है तो आपको क्या करना है कि दो प्रश्न, एक तो ऊपर ये प्रश्न आपको बताए हैं, एक नीचे प्रश्न दिया है, इन दोनों में से किसी एक का ही बोर्ड के एग्जाम में आपको उत्तर देना रहता है, जिसका आंसर आपको आए बोर्ड के एग्जाम में आप दे सकते हैं, ठीक है। अब चलिए इसका भी आंसर आपको बता देते हैं, जिससे आपका पूरा संपूर्ण पेपर आपका हल हो जाए। अब यहाँ पे देखिए क्या दिया है, यह कोई बात नहीं है कि एक एकता, देखिए एक ही स्वभाव और रुचि के लोग में मित्रता हो। देखिए यहाँ पे मित्रता शब्द पकड़िए और यहीं से आपका पाठ का नाम पता चल जाएगा। पाठ क्या है आपका, पाठ का नाम क्या है, मित्रता है। आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा, हिंदी का बुक थोड़ा सा भी पढ़े होंगे तो आप पता कर सकते हैं कि किस पाठ से लिया गया है, तो मित्रता। देखिए आपके गद्यांश से ही आपको पाठ का नाम पता चल जा रहा है। जब आपका पाठ का नाम पता चल गया तो आपको पता होगा कि ये किसके द्वारा लिखा गया है। तो आप सभी को पता है कि इसके लेखक जो है आचार्य, आचार्य रामचंद्र चंद्र शुक्ल जी हैं, ठीक है। कौन है, तो देखिए आपको इस गद्यांश से क्या पता चल गया, पाठ का नाम। और जब पाठ का नाम पता चल जाएगा तो आपको लेखक का नाम पता ही चल जाएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। ये दो चीज़ आपको पता होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे आप यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा इसको पढ़िएगा और यहाँ पे देखिए रेखांकित अंश जो किया गया है, इस तरह लाइन अंडरलाइन किया गया है, इसी का अपने शब्दों में व्याख्या करना रहता है। तो देखिए आप व्याख्या कैसे करेंगे आपको बताएंगे, चलिए देखते हैं। यहाँ पूछा है कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है। संदर्भ अभी आपको बताएं कैसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी गद्य खंड के, ठीक है, गद्य खंड के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, जो कि अभी आपको बताए हैं, ठीक है। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करना, तो देखिए कैसे करेंगे बोर्ड के एग्जाम। ये है आपके सामने प्रश्न, लिखेंगे यहाँ पे यह कोई बात नहीं है डॉट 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 उत्साही का। अब ये बताएं कि कैसे लिखना है। स्टार्टिंग के जो गद्यांश दिया रहेगा उसके एक दो शब्द लिख देंगे, डॉट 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 आगे तक लिखेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, उत्साह, ठीक है। ये आप इस तरह प्रश्नोत्तर संख्या वन अथवा डाल दीजिएगा, अथवा लग कीजिएगा तो यहाँ पे अथवा डाल सकते हैं। अब देखिए इसको लिखना है तो यहाँ पे पहले हेडिंग बनाइएगा संदर्भ। अब यहाँ पे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के हिंदी के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो जैसे बताएं हैं आपको इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहेगा।
इसके बाद देखिए यहाँ पे है रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। देखिए यह क्या है, समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। देखिए आप ही बताइए, आप जैसे दो मित्र होंगे, आप उसकी ओर क्यों आकर्षित होंगे? आकर्षित तभी होंगे जब आपसे वो कुछ भिन्न होगा। हो सकता है पढ़ने में तेज हो, ठीक है, या हो सकता है कि उसके पास कुछ अलग सा दिमाग हो। ये सब देख के उसके ओर क्या हो गए, क्या होंगे आप आकर्षित होंगे। तो इसी के बारे में आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना रहता है। तो देखिए आप व्याख्या कैसे करेंगे, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पे पहले से लिखे हैं जिससे आपका समय कम से कम लगे। यदि हम लिखने लगेंगे तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा ना बताने में, इसीलिए पहले से यहाँ लिखा गया है। यहाँ हेडिंग बनाएंगे रेखांकित अंश की व्याख्या, और देखिए लिखेंगे कैसे, लेखक का कहन, कहना है या लेखक के अनुसार, ये शब्द जरूर लिखिएगा। लेखक का कहना है कि एक समान रुचि व स्वभाव के लोगों में ही मित्रता नहीं हो सकती, ठीक है, बल्कि समाज में इसके विपरीत दो विभिन्न दृष्टिकोण रखने वाले व्यक्तियों में भी मित्रता हो सकती है। समझ में आ गया? जैसे समान जो से जिनकी रुचियां समान हो या एक समान रुचि के हो, उन्हीं में केवल मित्रता नहीं होती है, बल्कि जो आपसे रुचि में भिन्न हो उनके साथ भी मित्रता होती है, ठीक है। यही इस लेखक का कहना है। देखिए इसके आगे आप कैसे लिखेंगे, देखने को मिलती है, ठीक है। व्यक्ति चाहता है कि जो गुण, देखिए यहाँ जो गुण उसमें नहीं है उन्हीं गुणों से युक्त व्यक्ति से, ठीक है, यहाँ व्यक्ति से मित्रता बढ़ाई जाए, जिससे जीवन में कठिन समय आने पर वह उनसे सहायता व मार्गदर्शन प्राप्त कर सके। तो इस तरह देखिए आप पूरा देख लीजिए, आप पूरे को इस तरह आप लिख सकते हैं। जैसे लिखेंगे तो लिखते लिखते आपको याद हो जाएगा ये चीज़, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या रहा है अगला प्रश्न आपका। देखिए अगला प्रश्न का आंसर कैसे देखें, व्यक्ति एक दूसरे की ओर क्या देखकर आकर्षित होता है? तो आपको पता है कि एक दूसरे की ओर भिन्नता, ठीक है, समाज में जो भिन्नता है उसको देखकर एक दूसरे की ओर आकर्षित होता है। इसी का आंसर लिखना रहेगा, तो कैसे लिखेंगे, देखिए तीसरा का लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश के अनुसार व्यक्ति समाज में विभिन्नता, ठीक, विभिन्नता देखकर ही एक दूसरे की ओर आकर्षित होता है। यानी जो दो मित्र एक दूसरे में भिन्नता देखेंगे तभी वो एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। यही आपको व्याख्या करेंगे। यदि आप व्याख्या करते हैं टोटल छः नंबर आपको मिलेगा। और जैसे कॉपी लिख के आपको बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आप कॉपी लिखिएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाएगा। यहाँ पे है आपका कि दिए गए पद्यांश, अब देखिए गद्यांश था, अब पद्यांश पर आधारित प्रश्नों का उत्तर आपसे पूछा गया है। यह टोटल कितने नंबर का, ये भी आपका छः नंबर का रहता है। आप इसको ध्यान से यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ेंगे। इसमें पाठ का नाम यानी पाठ किस पाठ से लिया गया है, दूसरे नंबर पे लेखक का नाम आपको आना चाहिए, ठीक है।
देखिए आप इसको पढ़ लेंगे। अब इससे संबंधित किस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है वो आपको चलिए बताते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ तक आप पूरा पढ़ लीजिएगा, ठीक है, वही है आपका पद्यांश ही है। अब देखिए इससे भी संबंधित किस प्रकार प्रश्न पूछा जाएगा, उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना रहेगा, इससे रेखांकित अंश की व्याख्या करना रहता है, मधुकर शब्द का अर्थ क्या होगा ये आपको बताना है। अब इसके अलावा देखिए अथवा में दिया रहता है, चलिए इस प्रश्न को आपको पूरा हल करके बताते हैं, ठीक है। देखिए जब भी अथवा दे तो दो प्रश्न में से एक ही प्रश्न का आंसर आपको देना है। यहाँ पे अथवा में दिया है तो इसको आपको हल करके देखिए चलिए बताते हैं। देखिए किस तरह आप इसका आंसर देंगे। अतुलनीय जिसके प्रताप का साक्षी है प्रत्यक्ष दिवाकर, घूम घूम कर देख चुका है जिनकी निर्मल कीर्ति निशाकर, देख चुके हैं जिनका वैभव ये नभ के अनंत रागण। यहाँ पे देखिए क्या दिया है, अगणित बार सुन चुका है नभ जिनका विजय घोष रण गर्जन, ठीक है। अब देखिए जैसे इस पाठ को पढ़े होंगे तो आपको इससे क्या पता चला होगा, अगणित बार सुन चुका है नभ जिनका विजय घोष रण गर्जन। आप इसको पढ़ेंगे ना तो इस वाक्य को पढ़ने से आपको प्रेम भावना मिलेगा। किससे मिलेगा? देश से प्रेम की भावना मिलेगा, देश से प्रेम की भावना का हो रहा है, ठीक है। इस पूरे पद्यांश से आपका देश भावना जागृत हो रहा है। अब जब देश भावना है तो किस पाठ से है, तो आप पाठ पढ़े होंगे तो कौन सा पाठ है आपका? स्वदेश है। कौन सा है? स्वदेश प्रेम पाठ का नाम है, आपको पता होगा स्वदेश प्रेम पाठ का नाम है। अब जब ये स्वदेश प्रेम तो इसके लेखक कौन हो जाएंगे? तो इसके लेखक हो जाएंगे राम नरेश त्रिपाठी। राम नरेश त्रिपाठी क्या हो जाएंगे? राम नरेश त्रिपाठी हो जाएंगे, ठीक है। अब ये राम नरेश त्रिपाठी होंगे, दो चीज़ पता चल गया। अब देखिए इससे संबंधित प्रश्न जो पूछता है किस प्रकार से पूछता है आपको देखिए बताते हैं। उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना है, तो जैसे आपको पता है सेम टू सेम उसी तरह लिखना है। बस आपको क्या करना है कि जहाँ पे गद्यांश था वहाँ पे आप पद्यांश जोड़ देंगे। देखिए कैसे लिखेंगे, लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के, ठीक है, हिंदी के किस पाठ से लिया गया? हिंदी के स्वदेश नामक, स्वदेश प्रेम नामक पाठ से लिया गया है, जिसके कवि कौन है? राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। इस तरह आपको लिखना रहेगा। जैसे आपको गद्यांश का लिखना है, वहाँ गद्यांश के जगह पे एक शब्द केवल जोड़ना है, क्या? पद्यांश, ठीक है। और आपको सेम टू सेम वही लिखना है और पाठ का नाम याद रहना चाहिए और ये कि, किसके द्वारा लिखा गया ये याद होना चाहिए। तो आपको जब वाक्य पढ़ेंगे तो उसी से आपको उस पाठ का नाम पता चल जाएगा, जैसे आपको यहाँ पे पता करके बता रहे हैं। अब देखिए पता करके बता दिए, इसका देखिए आप संदर्भ कैसे लिखेंगे, जो आपको पता है उसी तरह ये लिखना है। पहला नंबर प्रश्नोत्तर संख्या दो लिखिएगा, अथवा लिख रहा है तो क्वेश्चन में अथवा बगल में लिख दीजिएगा। यहाँ पे एक दो शब्द इसका लिख दीजिएगा और लास्ट वाले शब्द यहाँ पे लिख लीजिएगा और डॉट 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 बीच में दे दीजिएगा। संदर्भ देखिए कैसे लिखेंगे, तो संदर्भ में देखिए प्रस्तुत पद्यांश, अब गद्यांश की जगह पर सिर्फ क्या शब्द का यूज करना है, पद्यांश का। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड के स्वदेश प्रेम नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है।
इसके कवि कौन है? राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। तो जैसे आपको गद्यांश वाला बताया तो उसी तरह पद्यांश वाला है। क्या करना है कि गद्यांश के जगह पे यहाँ पद्यांश शब्द का यूज करेंगे और यहाँ पे लेखक के जगह पे कवि शब्द का प्रयोग करेंगे। बस यही दो शब्द का ध्यान देना है और इसी तरह आप लिखेंगे, दो नंबर आपको इस पर मिल जाएगा। फिर इसके बाद अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। तो आप रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपको व्याख्या करके बता देते हैं। यहाँ पे हेडिंग बना लेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या और यहाँ पे लिखेंगे, कवि कहना चाहता है कि यह आकाश भी हमारे पूर्वजों की विजय घोषों और युद्ध की गर्जनों को अनेक बार सुन चुका है। यह होगा इसका व्याख्या। जैसे जो रेखांकित अंश की व्याख्या है, दो तीन चार लाइन में इसका व्याख्या हो जाता है। अब यहाँ पे अगले प्रश्न का आंसर देखिए क्या पूछ रहा है। कहेगा पद्यांश में कवि ने अपने पूर्वजों की महिमा का वर्णन किया गया है। यानी पद्यांश जो है इसमें जो कवि है उनके जो पूर्वज थे उनके पूर्वजों की क्या महिमाएं थी उसके बाद बारे में यहाँ पे वर्णन किया गया है। यही प्रश्न यहाँ से पूछा था। ठीक है, उपयुक्त पद्यांश में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है, तो इनके पूर्वजों की महिमा का वर्णन किया गया है। इस प्रकार से आंसर लिखेंगे तो आपको टोटल इस पर छः नंबर मिलने वाला है। समझ में आ गया होगा। अब हम संपूर्ण पेपर का आंसर आपको बताने वाले हैं फ्रेंड्स, तो आप वीडियो की स्किप मत कीजिएगा और सभी जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्नों को आप जरूर लिख लीजिएगा। देखिए अगला तीसरा नंबर का, अब देखिए यहाँ पे दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का देखिए यहाँ पे संदर्भ लिखना, अब फिर संदर्भ आ गया, हिंदी में अनुवाद करना है। ये टोटल पाँच नंबर का पूछा जाएगा। यदि संदर्भ लिखेंगे तो आपको दो नंबर मिलेगा और इसका संस्कृत में जो दिया है इसका हिंदी में अनुवाद करेंगे तो इस पर तीन नंबर मिलेगा। देखिए आपको संदर्भ लिखने का जो तरीका बता रहे हैं यही संदर्भ आपको लिखना है। देखिए इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे तो आपको प्रश्नोत्तर संख्या तीन डालिएगा। तीन डालने के बाद यहाँ पे एक शब्द लिख लीजिएगा, एक दो शब्द और डॉट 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 करके भाषा करी ये तो आपको समझा दिए, कई बार समझा दिए। अब इसका देखिए संदर्भ लिखना है तो यहाँ पे हेडिंग बनाएंगे संदर्भ और लिखेंगे कैसे, जैसे आपको पहले बताया उसी तरह आपको लिखना है। कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। यानी ये किस पाठ से लिया गया है, वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। देखिए आपको एक शब्द बता, ट्रिक बता देते कैसे पाठ का नाम पता करेंगे। जब यहाँ पे नगर वगर शब्द का प्रयोग किया जाएगा तो यहाँ पे आपका कौन सा पाठ आता है, वाराणसी नामक पाठ आ जाता है। इससे भी आप पता कर सकते हैं। समझ में आ गया होगा ना। तो आप नगर से आप पता कर लीजिएगा कि संस्कृत वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। तो ये हो गया इसका क्या संदर्भ। अब संदर्भ लिखने के बाद इसका हिंदी में अनुवाद करना है। तो चलिए हिंदी में देखिए अनुवाद कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखिए पहले हेडिंग डालिएगा हिंदी में अनुवाद और लिखिएगा यह नगरी है भारतीय संस्कृति। चलिए यहाँ पे बताते हैं। ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृति संस्कृत भाषा याश्च केंद्र स्थल अस्ति। अब कैसे लिखेंगे कि यह नगर, देखिए ऐसा माना होता है यह और नगर मतलब नगर, मतलब यह नगर भारतीय संस्कृति, ठीक है, भारतीय संस्कृति और देखिए च मान होता है और, और भाषा का केंद्र स्थल है, मतलब यह नगर भारतीय संस्कृति और संस्कृत का क्या है, केंद्र स्थल है। इत एव संस्कृत वांग्मयस्य संस्कृतस्य आलोक सर्वत्र प्रस्तुत। ठीक है, लिखेंगे कि देखिए इत मान होता है यही, यही से संस्कृत साहित्य और संस्कृत का सभी क्या प्रस्तुतिकरण हुआ है। ठीक है, अब मुगल युवराज दारा शिकोह, जब मुगल युवराज दारा शिकोह, ठीक है, अत्र मतलब होता है यहाँ भारतीय दर्श, भारतीय दर्शन शास्त्रालयम अध्ययनम अकरोत्, यानी मुगल युवराज दारा शिकोह यहीं पर आके भारतीय दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया था। सत्यसाम ज्ञान तथा प्रभावित भवत, यानी कि इस ज्ञान से वो क्या हुआ था, बहुत प्रभावित हुआ था। यत तेन उपनिषदाम अनुवाद पारसी भाषा करित, यानी कि इसके ज्ञान से प्रभावित होकर उसका अनुवाद जो होता है पारसी भाषा में करवाया था। तो इस तरह आपको संस्कृत का जो होता है हिंदी में अनुवाद करना रहता है। यहाँ पे ऐसा माने यह होता है, इत माने यही होता है, च जो शब्द होता है और इसका प्रयोग करते हैं। इस तरह आप अपने भाषा में इसका हिंदी में अनुवाद कर सकते हैं। देखिए लिखेंगे कैसे, तो जो आपको बताएं इसी को आपको यहाँ पे देखिए कैसे लिखेंगे, हिंदी में अनुवाद लिखेंगे। लिखेंगे कि यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहीं से संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश चारों ओर फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह ने यहीं आकर भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया था। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं अध्ययन किया था। वह उनके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ कि उसने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया था। जो आपको बताया उसी को यहाँ पे लिखना है और इस तरह जैसे लिखे हैं इसी तरह आप बोर्ड के एग्जाम में कॉपी को लिखिएगा। ठीक है, देखिए अथवा, ठीक है, संस्कृत का अथवा दिया था, या आए आप पहला प्रश्न जो अभी करवाएं उसको कीजिएगा, चाहिए अथवा वाला कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए आप पूरा संपूर्ण पेपर हल करा रहे हैं, आप संपूर्ण पेपर देख लेंगे तो आप बोर्ड के एग्जाम में सभी प्रश्नों को करके चले आएंगे और आपको यहाँ से ये पता चल जाएगा कि बोर्ड के एग्जाम में हिंदी के कॉपी कैसे लिखेंगे जिससे आपका एग्जामिनर एक नंबर भी न काटे। देखिए थोड़ा सा लॉन्ग वीडियो बन रहा है लेकिन सभी प्रश्नों का आंसर भी आपको साथ में करा रहे हैं। ठीक है, ऐसा वीडियो यूट्यूब पे चले जाए खोज लीजिएगा, सभी क्वेश्चनों का सिर्फ आपको केवल पेपर का हल, पेपर का बहुविकल्पी प्रश्नों का आंसर मिलेगा, लेकिन यहाँ पे सभी प्रश्नों का एकदम व्याख्या सहित आप सभी को बता रहे हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि अस्माकं संस्कृति सदा गतिशील वर्तते, मानव जीवनम संस्कृत ऐसा यथा समय नवाम नवाम विचार धारणाम स्वीकारात। अब देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा। अब देखिए जब यहाँ तक पढ़ लेंगे तो पढ़ने से देखिए आपको ट्रिक बताते हैं कि कैसे इस संस्कृत जो गद्यांश दिया है इसका कैसे पता करेंगे कि किस पाठ से लिया गया है। यहाँ पे क्या लिखा है संस्कृत, और संस्कृत से आप पता कर लीजिएगा कि आपको पता होगा कि संस्कृत से संबंधित एक आपका पाठ दिया है, उस पाठ का नाम क्या है, भारतीय संस्कृति। क्या नाम है, भारतीय संस्कृति। ठीक है, ये पाठ का नाम याद है तो आप इसको लिखना रहेगा। अब इससे भी संबंधित आपसे क्या लिखना है, संदर्भ लिखना है। संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। बस इतना लिखेंगे, आपको दो नंबर इस पर मिल जाएगा। अब चलिए देखिए, अब इसका हिंदी में अनुवाद करना रहेगा तो कैसे करेंगे, तो ये आपके सामने देखिए प्रश्न का आंसर कैसे लिखेंगे। यहाँ लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या तीन और अथवा वाला है तो यहाँ पे अथवा लिख दीजिएगा, यहाँ पे अस्माकम संस्कृति लिखिएगा और यहाँ पे लास्ट वाला सब चेती लिख दीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए लिखिएगा संदर्भ। आपको अभी बताएं कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी लिख दीजिएगा, हिंदी के, या यहाँ पर डायरेक्ट खाली संस्कृत खंड लिख सकते हैं ना, हिंदी ना लिख के संस्कृत खंड भी लिख देंगे तो सही रहेगा। संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है। तो देखिए यहाँ पे आपको ट्रिक से बता रहे हैं कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि किस पाठ से ये लिया गया है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए लिख लेंगे। अब हिंदी में अनुवाद करना रहेगा तो कैसे करेंगे, अब देखिए हिंदी में अनुवाद करना रहेगा तो लिखेंगे हमारी संस्कृति सदा गतिशील है, मानव जीवन को संस्कारित करने के लिए यह समय समय पर नई नई विचारधाराओं को स्वीकार करती है और नई शक्ति प्राप्त करती है। इस तरह आप इसका लिखेंगे। ठीक है, देखिए इसके आगे लिखेंगे यहाँ हट नहीं है, जो उचित और कल्याणकारी है वह यहाँ हर्षपूर्वक स्वीकार होता है। ठीक, इसकी गतिशीलता, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं इसकी गतिशीलता का रहस्य मानव जीवन के सदा रहने वाले आदर्शों, ठीक है, आदर्शों जैसे कि सत्य की प्रतिष्ठा, सभी प्राणियों में सम भाव, विचारों में उदारता और आचरण में दृढ़ता में निहित है। तो इस तरह आपको क्या करना रहेगा, संस्कृत का अपने शब्दों में व्याख्या करना रहेगा। यहाँ पे आपको डिटेल में लिख के इसलिए बता रहे हैं कि आपको कम से कम समय में सभी प्रश्नों का आंसर बताया जा सके। यदि यहाँ पे हम लिखने लगेंगे तो बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगा, इसीलिए यहाँ से पहले से लिखा है जिसको आपको कम से कम समय में सभी प्रश्नों का उत्तर आपको बता दिया जाए। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न आपका है सं, संस्कृत से संबंधित है। अब जो अभी देखिए इसके पहले आप गद्यांश हल किए हैं, अब यहाँ पे पद्यांश दिया है। क्या है कि पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ भी लिखना है और हिंदी में अनुवाद भी करना है। यह भी आपका टोटल पाँच नंबर का रहेगा। यहाँ पे देखिए आपका दिया है, उत्तरम यत् समुद्रस्य हिमाद्रिश्च दक्षिणम वर्षम तद तद भारतम नाम भारती यत्र संतति। ठीक है, अब देखिए अब इस पाठ का नाम कैसे पता करेंगे। देखिए यहाँ पे जब इस वाक्य को पढ़ेंगे, भारतम नाम भारती यत्र संतति, संतति माने संतान, यानी कि भारत के जो संतान है, तो अब संतान कौन है? सभी लोग भारत के संतान हैं। और जो वीर है, क्या है, जो वीर है, जो ने जिन्होंने भारत को आज़ाद कराने के लिए बहुत सी लड़ाइयाँ लड़ी थी, तो उसमें कौन थे? तो वीर थे। जो उसमें भाग लिए थे सभी लोग वीर थे। तो यहाँ पे वीर से आप पता सक, कर सकते हैं कि ये वीर वीरेण, वीर वीरेण पूज्यते, वीर वीरेण पूज्यते नामक पाठ से लिया गया। ये पाठ आप देखे होंगे संस्कृत में, तो आप इससे पता कर सकते हैं कि किस पाठ से लिया गया है, वीर वीरेण पूज्यते नामक पाठ से लिया गया है। अब इसमें क्या करना है, इसका संदर्भ लिखना है। तो जैसे आपको बताएं उसी तरह संदर्भ लिखना है और इसका हिंदी में अनुवाद करना है। तो चलिए आपको दिखाते हैं किस तरह हल करेंगे। यहाँ पे आप डालिएगा प्रश्नोत्तर संख्या चार और स्टार्टिंग एक दो शब्द यहाँ पे लिख दीजिएगा जैसे बताएं। यहाँ पे लिखिएगा संदर्भ, प्रस्तुत श्लोक, प्रस्तुत श्लोक लिखिएगा या प्रस्तुत पद्यांश लिख दीजिएगा। श्लोक की जगह पे पद्यांश भी आप लिख सकते हैं। प्रस्तुत श्लोक संस्कृत खंड से वीर वीरेण पूज्यते नामक पाठ से लिया गया है। बस ये आप लिख देंगे, संदर्भ हो जाएगा इसका। तो जैसे बताएं उस तरह लिख सकते हैं या आपको दूसरा तरीका भी यहाँ भी बता दिए, जैसे आपको लिखना होगा आप लिख सकते हैं। हिंदी में अनुवाद देखिए कैसे करेंगे। लिखेंगे कि जो समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में स्थित है वह भारत नाम का देश है, जहाँ की संतान भारती हैं। ठीक है, संतति से आप पता कर सकते हैं कि संतान संतान भारत के जितने भी संतान हैं वह वीर है। ठीक है, तो वीर से आप पता कर सकते हैं कि वीर वीर पूज्यते नामक पाठ से लिया गया है। तो आपको ये चीज़ समझ में आ रहा है। यदि समझ में और ये ट्रिक जो बता रहे हैं गद्यांश और पद्यांश हल करने का, यदि आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को जरूर शेयर करें। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका यहाँ पे अथवा में करके देगा, क्या देगा, अथवा में। अब देखिए अथवा में या चाहे इस प्रश्न का उत्तर दे दीजिएगा चाहे इसका दे दीजिएगा। चलिए यहाँ पे इसको भी बता देते हैं, जब सभी प्रश्नों का उत्तर बता रहे हैं तो इसको भी साथ में बता देते हैं आप सभी को। किम नु हित्वा प्रियो भवति, किन्नु हित्वा न सोचति, किम नु हित्वार्थवान भवति, किंतु हित्वा सुखी भवेत्। ठीक है, अब देखिए, ये देखिए सुख की बात कर रहा है, इसके हित की बात कर रहा है, जो ये हित और प्रिय के बारे में बात कर रहा है, जो इन शब्दों का प्रयोग होता है, इन शब्दों का प्रयोग सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है जीवन सूत्राणी में। अब जीवन सूत्राणी देखिएगा, पाठ है एक, जीवन सूत्राणी जो है ना, उसमें इन शब्दों का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया है। तो आप जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। समझ में आ गया? तो संदर्भ तो आप लिख लेंगे। चलिए संदर्भ कैसे लिखेंगे और इसका हिंदी में अनुवाद कैसे आपको करना है ये भी आपको बता देंगे। तो देखिए संदर्भ आपको पता है, इसका हिंदी में आपको अनुवाद बताते हैं, फिर आपको संदर्भ और हिंदी में अनुवाद सबको इसको यहाँ पे आपको बता देंगे। देखिए किम मतलब होता है किसको, नु मतलब होता है नहीं, हित्वा माने प्रियो भवती, यानी हित्वा माने प्रिय मतलब प्यारा होता है, यानी किसको छोड़कर प्रिय होते हैं, ठीक है, तो किसको छोड़कर प्रिय होता है। अब यहाँ किन्नु हित्वा न सोचती, यानी कि आप यहाँ पे लिखेंगे किसको छोड़कर शोक नहीं होता है, नहीं करता है, यानी कि किसको छोड़कर शोक नहीं करता है। फिर इसके बाद किन्नु हित्वार्थवान भवती, किसको छोड़कर धनवान हो जाता है। किन्नु हित्वा सुखी भवते, और किसको छोड़कर सुखी होता है। इसका क्या हो जाएगा, हिंदी में अनुवाद हो जाएगा। चलिए देखिए हम कैसे आपको बोर्ड के एग्जाम में इसका आंसर देना है आपको बताते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या चार अथवा लिख लीजिएगा, और यहाँ पे इसको लिख लीजिएगा। यहाँ लिखिएगा संदर्भ, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। इस तरह आप इसका क्या लिख लेंगे, संदर्भ लिखेंगे, ठीक है। देखिए अब हिंदी में अनुवाद करना तो हिंदी में अनुवाद लिखेंगे। किसको छोड़कर प्रिय होता है, किसको छोड़कर शोक नहीं करता है, किसको छोड़कर धनवान हो जाता है और किसको छोड़कर सुखी होता है, ये होगा इसका हिंदी अनुवाद। आपको इसी तरह हिंदी में अनुवाद इसका करना रहता है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न किस प्रकार से पूछा जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे है पाँचवा नंबर, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। ये टोटल एक प्रश्न करना रहेगा और तीन नंबर का रहेगा। अब देखिए जैसे यहाँ इसमें कई प्रश्न, ये जो खंड काव्य होता है ना फ्रेंड्स, इसमें कई प्रश्न आपसे पूछा जाता है। अब जब कई प्रश्न पूछा जाता है, सभी प्रश्न तो करना नहीं है। इसमें से देखिए आपके स्कूल में जो खंड काव्य पढ़ाया जाता होगा उसी का उत्तर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना है। समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ मुक्ति दूत है। देखिए मुक्ति दूत से संबंधित दो प्रश्न पूछा गया है। जितने भी गाजीपुर के छात्र होंगे उनको केवल मुक्ति दूत वाला ही प्रश्न हल करना रहता है। इसके अलावा जितने भी इसके आगे प्रश्न लिखा रहेगा सभी को आपको बोर्ड के एग्जाम में छोड़ देना है। इतना चीज़ समझ में आ गया आपको।
तो देखिए यहाँ मुक्तिदूत में भी दो प्रश्न हैं, तो इन दोनों प्रश्नों में से एक प्रश्न का ही उत्तर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना रहेगा। कैसे देंगे, देखिए यहाँ पर पढ़ देखिए, फिर इसको बताते हैं कैसे आपको लिखना है। मुक्तिदूत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण आपको लिखना है, या इसके अलावा मुक्तिदूत खंडकाव्य के पंचम सर्ग का कथानक अपने शब्दों में लिखना है। तो चलिए आपको बताते हैं कि गांधी जी का चरित्र चित्रण बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे, जिससे आपको टोटल तीन नंबर आपको मिल जाए। ठीक है, अब देखिए जैसे इसको लिखना होगा तो आप कैसे लिखेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। गांधी जी के बारे में जितना कुछ भी आप जानते हैं कि उनकी विशेषताएं क्या हैं, गांधी जी ने भारत में क्या-क्या किया, जितनी भी विशेषताएं जानते हैं आप उनका लिख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो चलिए इस प्रश्न का आंसर देखिए आप बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे। देखिए इसका आप क्या करेंगे, इस तरह देखिए आप कॉपी भी लिखेंगे, यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, यहाँ पे हेडिंग डालेंगे मुक्तिदूत। अब जो प्रश्नोत्तर संख्या आपका पाँच है तो पाँच जो प्रश्न रहेगा यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या लिखने के बाद यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब यहाँ पे लिखिएगा नायक का चरित्र चित्र, जिसमें नायक कौन है, महात्मा गांधी जी है, तो बगल में लिख दीजिएगा गांधी, महात्मा गांधी जी, या महात्मा गांधी जी का चरित्र चित्र भी आप हेडिंग बना सकते हैं। अब देखिए इनकी चरित्र चित्रण में क्या क्या है, इसको एक बार पढ़ के सुना देते हैं, जिससे आप इसको एक दो बार लिख देंगे तो आपको याद हो जाएगा। गांधी जी का अवतरण भारत की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व की महान घटना है। आपको पता है कि महात्मा गांधी जी कितने फेमस व्यक्ति थे और, और देश की आज़ादी में कितनी इनकी भूमिका थी और इनकी विशेषताएं क्या-क्या थी, उसके बारे में आपको यही सब लिखना है। ठीक है, समझ में आ गया होगा ये चीज़। तो घटना अपने गरिमा एवं अलौकिक चरित्र बल से गांधी जी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करके युग पुरुष कहलाए। ठीक है, उनके जो चरित्र था उनसे सभी लोग, भारत के जितने भी लोग या विश्व के जितने भी लोग थे वो क्या थे, इनके चरित्र से प्रभावित थे। इस खंडकाव्य के नायक गांधी जी हैं। प्रस्तुत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र में निम्नलिखित विशेषताएं पाई जाती हैं। अब कौन-कौन सी इनकी विशेषताएं हैं, जैसे ये दिव्य पुरुष थे, हरिजनों के ये उद्धारक माने जाते हैं, मातृ ये भक्त थे, महान देशभक्त भी थे। ये तो ये इनके कुछ विशेषताएं हो गई। चलिए इनकी विशेषताओं के बारे में पॉइंट वाइज देख लिया जाए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में आपको लिखने में आसानी हो। देखिए यहाँ पे है दिव्य पुरुष। अब देखिए दिव्य पुरुष में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। आपको जितने भी बताएं, चाहे आप बोर्ड के एग्जाम में चाहे तो सभी के बारे में लिख सकते हैं या दो तीन पॉइंट बना के भी आप लिख सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे डिटेल में बता दे रहे हैं जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में आप आसानी से लिखने में आसानी हो। ठीक है, यहाँ पे हेडिंग बनाइएगा दिव्य पुरुष। अब यहाँ पे लिखिएगा महात्मा गांधी महापुरुष पृथ्वी पर अवतार के रूप में प्रकट हुए, जो पृथ्वी के दुखों का हरण करने के लिए आते हैं। इस प्रकार गांधी साधारण पुरुष न होकर क्या थे, दिव्य पुरुष थे। अब देखिए पूरा इसको देख लीजिए, आप इसको अपने कॉपी पे नोट कर लीजिए, ठीक है, और ये कॉपी पर नोट जरूर कर लीजिएगा। अब देखिए अगला हेडिंग बनाइएगा, हरिजनों के उद्धारक थे। कैसे हरिजनों के उद्धारक थे, इसके बारे में आप दो तीन पॉइंट लिखना रहता है।
महात्मा गांधी जी ने जीवन प्रयत्न, ठीक है, यहाँ पर क्या लिखेंगे, महात्मा गांधी जी ने जीवन प्रयत्न दलितों, पिछड़ों तथा हरिजनों को, ठीक है, गले लगाया। गांधी जी के जीवन का मुख्य उद्देश्य, ठीक है, भी हरिजनों का उद्धार करना था, ये इतना लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मातृभक्त के बारे में लिखिए। गांधी जी माँ के प्रति श्रद्धा और भक्ति, ठीक है, की भावना रखते थे। गांधी जी ने उदारता, परोपकार, दया तथा सत्यता, सत्यता आदि गुणों को माँ से ही सीखा। तो इतना चीज़ आप इस चीज़ को लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए आगे हेडिंग बने महान देशभक्त। अब ये महान देशभक्त थे तो इसके बारे में देखिए कैसे लिखेंगे। लिखेंगे देशवासियों की दुर्दशा देखकर गांधी जी का हृदय व्यथित हो जाता है और वे जीवन के अंतिम सांस तक देश की सेवा की, जिससे क्या पता चलता है कि ये महात्मा गांधी जी महान देशभक्त भी थे। सचमुच महात्मा गांधी जी स्वयं का सुख वैभव, ठीक है, सुख वैभव त्याग कर सारा जीवन देश सेवा में अर्पित कर देते हैं। तो इतना पॉइंट आपको महात्मा गांधी जी के बारे में बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहता है, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में टोटल कितने नंबर मिल जाए, इस पर चार नंबर आपको, सॉरी दोस्तों तीन नंबर आपको मिल जाए, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अब क्या करेंगे, देखिए ख वाला है, ख के ये सभी प्रश्न क्या करेंगे, इन सबको आपको छोड़ देना है। जिस जिला में जो खंड काव्य पढ़ाया जाता है उन्हीं खंड काव्य को करना है। इसके अलावा जितने भी आपको ये नजर आ रहा है, देखिए अभी और प्रश्न आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए अगर पूजा खंड काव्य, जय सुभाष खंड काव्य, ये सभी आपको क्या करना है, सबको छोड़ देना है। जिस जिला में जो पढ़ाया जाता होगा खंड काव्य उसी को केवल करना है और सभी को यहाँ तक छोड़ देना। तो यहाँ तक देखिए जहाँ तक है तो केवल आपको खंड काव्य में एक ही प्रश्न आपको करना है, सभी प्रश्न को आपको बोर्ड के एग्जाम में छोड़ना रहता है। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न आ गया, ठीक है, क्या है आपका कि दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख करना है। टोटल कितने नंबर का ये प्रश्न रहेगा, टोटल पाँच नंबर का प्रश्न रहेगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है। चलिए आपको एक लिख के बताते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय आप बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे, ठीक है। देखिए जीवन परिचय लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, पहले था जिसका जीवन परिचय लिखना होगा यहाँ संक्षिप्त परिचय पहले लिखिएगा। संक्षिप्त परिचय में जैसे उनका नाम लिखिएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जन्म कब हुआ था अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, जन्म स्थान कहाँ पे है तो बस्ती जिला अगोना गांव उत्तर प्रदेश में है। इनके पिता का नाम क्या है, चंद्रबली शुक्ल जी हैं। इनकी मृत्यु कब हुई थी उन्नीस सौ इकतालीस में। तो इनका कुछ संक्षिप्त परिचय आप लिख दीजिएगा। अब यहाँ पे हेडिंग बनाएगा जीवन परिचय, उनको देखिए जीवन परिचय लिखेंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना गांव में हुआ था। इसको पूरा लिख लीजिएगा आप लोग, ठीक है।
इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। इंटरमीडिएट में आते ही इनकी पढ़ाई छूट गई। ये सरकारी नौकरी करने लगे, लेकिन कुछ समय के बाद मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला अध्यापक हो गए। ठीक है, बाद में देखिए यहाँ पर, बाद में स्वयं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, फारसी आदि का ज्ञान प्राप्त किए। काशी नगरी प्रचारी सभा के से जुड़कर शब्द सागर के सहायक संपादक का कार्यभार संभाला। इसको इतना लिखिएगा। फिर इसके बाद देखिए, शुक्ल जी की निबंध, आलोचना, कविता आदि के क्षेत्र में सर्वोपरि स्थान है। श्वास का दौरा पड़ने के कारण 1941 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। तो ये हो गया इनका कुछ जीवन परिचय कि उन्होंने क्या किया, कब जन्म हुआ, कहाँ पे हुआ, उनके पिता का नाम, माता का नाम, कहाँ पे उनकी मृत्यु हुई, यही सब आपको लिखना रहता है। फिर इसके बाद देखिए कुछ रचनाएं लिखिए। ये रचनाएं लिखना जरूरी होता है आप लोगों के लिए। इनकी रचनाएं निम्नलिखित है। निबंध कौन सा है? चिंतामणि विचार विधि। ये चिंतामणि आपके बोर्ड के एग्जाम में बहुविकल्पी के रूप में भी आता है। आलोचना उनकी कौन कौन सी थी? रश्मिमांसा, त्रिवेणी, सूरदास। संपादक इनका क्या था? तुलसी ग्रंथावली, जायसी ग्रंथावली, आनंद कादम्बिनी आदि। इसके अलावा देखिए आपका क्या है लिखेंगे, ये इतिहास युगीन प्रवृत्तियों के आधार पर लिखा गया आपका हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वश्रेष्ठ इतिहासों में है। इन्हें आलोचना के सम्राट भी कहा जाता है। तो ये इनके कुछ जीवन परिचय हो गए, जिसको आपको बोर्ड के एग्जाम में जैसे बताएं इसको कॉपी पे लिख के याद कर लीजिए। ये हंड्रेड परसेंटेज बोर्ड के एग्जाम में यह देखने के लिए आपको मिलेगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना आया आपको। ठीक है, देखिए जैसे तुलसीदास हो गए, सुभद्रा कुमारी चौहान हो गए, बिहारी हो गए, ये भी आपका बोर्ड के एग्जाम में पाँच नंबर का रहता है। यहाँ पे तुलसीदास का जीवन परिचय आपको बताते हैं और इसे आप याद भी रखिएगा। यहाँ पे देखिए आप प्रश्नोत्तर संख्या छः का ख डाल दीजिएगा और यहाँ पे जीवन परिचय, जीवन परिचय में तुलसीदास का तो तुलसीदास यहाँ पे नाम जरूर लिखिएगा और यहाँ पे संक्षिप्त परिचय लिखिएगा पहले उनका कि संक्षिप्त परिचय में क्या है। जैसे उनका जन्म कब हुआ था तो 1532 ईस्वी में, मृत्यु कब हुई थी 1623 ईस्वी में, जन्म स्थान कहाँ पे राजापुर चित्रकूट उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। माता का नाम क्या है तो इनके माता का नाम हुलसी है, पिता का नाम आत्माराम दुबे है, गुरु का नाम क्या है नरहरि दास है, पत्नी का नाम रत्नावली। रचनाएं इनकी कौन कौन सी है तो रामचरितमानस है, कवितावली है, गीतावली है, दोहावली। तो इनका ये कुछ संक्षिप्त परिचय था। इसके संक्षिप्त परिचय को पहले लिखा जाता है, पहले पेज पे क्या कीजिएगा कि संक्षिप्त परिचय ही लिख दीजिएगा। ठीक है, फिर इनके जीवन परिचय देखिए देखते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर कैसे आप लिखेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जीवन परिचय लिखिएगा, संक्षिप्त परिचय पहले एक पेज पे लिख लीजिएगा, दूसरे पेज पे आप क्या करेंगे जीवन परिचय इस तरह हेडिंग डालिएगा। लिखिएगा तुलसीदास का जन्म चित्रकूट जिले के, ठीक है, राजापुर नामक गांव में सन 1532 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे और माता का नाम हुलसी था।
मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता-पिता ने इन्हें त्याग दिया था। इस तरह आप लिखिएगा। लिखने के बाद देखिए अब इसके आगे क्या लिखना है इनके बारे में कि नर नरहरि दास ने इनका पालन पोषण किया था। काशी के शेष सनातन नामक विद्वान ने इन्हें वेदों, पुराणों आदि ग्रंथों का ज्ञान कराया था। इतना लिखेंगे। फिर इनका विवाह रत्नावली से हुआ था। फिर इसके बाद देखिए आप लिखेंगे कि इनका विवाह रत्नावली से हुआ था, लिख लेंगे यहाँ तक। इसके बाद इनका जीवन काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक व्यतीत हुआ। इनकी मृत्यु काशी के अस्सी घाट पर सन 1623 ईस्वी में हुआ था। तो इनका क्या करेंगे, इस तरह जीवन परिचय लिखेंगे। ठीक है, पहले पेज पे आप संक्षिप्त परिचय लिखिए, फिर उसके बाद इसमें इनका जीवन परिचय लिखते हुए और लास्ट में रचनाएं जरूर लिखिएगा कि इनके तुलसीदास जी के द्वारा कौन-कौन सी रचनाएं की गई थी। देखिए रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली, ये थे कुछ तुलसीदास के जीवन परिचय जो आपको संक्षिप्त में बताए हैं। आप इसको एक बार लिख लीजिए और ये हंड्रेड परसेंटेज पेपर में 2025 के बोर्ड एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने सातवां नंबर का प्रश्न क्या है, ये देखिए खा वाला हो गया जो आपका पाँच नंबर का था। अब अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक, देखिए यहाँ पे क्या करना है, एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो आपको क्या करना है, श्लोक लिखना है। तो देखिए आप श्लोक कैसे लिखेंगे इसका, देखिए आपको कैसे लिखना है। देखिए यहाँ पे पूरे प्रश्न को आपको बताने वाले हैं, बस आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। यहाँ पे डालिएगा प्रश्नोत्तर संख्या और यहाँ पे देखिए ये श्लोक है। श्लोक क्या है, एकदम सिंपल सा श्लोक है, इसे एक दो बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। और 2025 में यही श्लोक लिख के चले आइएगा, आपको पूरा दो नंबर इस पर मिल जाएगा। क्या श्लोक है, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, माँ कश्चित् दुख भाग भवेत्। तो ये था आपका श्लोक। आप इस श्लोक को लिख लीजिए और इसे आप याद भी कर लीजिए। इस श्लोक को जरूर याद कर लीजिएगा, आपको पेपर में जरूर देखने के लिए मिलेगा और आप कंठस्थ जरूर कीजिएगा, इसलिए कि जो आपको याद रहेगा ना, कंठस्थ मतलब होता है जो आप याद किए हैं श्लोक उसे ही लिखना रहता है। अब देखिए अगला प्रश्न आपसे किस टाइप से पूछा गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना, टोटल चार नंबर, यानी कि एक एक प्रश्न दो दो नंबर का है। यहाँ पे संस्कृत से संबंधित आपसे चार प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए इन चारों में से जिसका आंसर आपको आएगा केवल वही दो प्रश्न का उत्तर दीजिएगा, चारों का नहीं देना है, केवल दो का ही देना है। देखिए जैसे आपका प्रश्न है ज्ञानम कुत्र संभवति, ठीक है, यानी ज्ञान कहाँ संभव है, ये इसके बारे में। भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, भारतीय संस्कृति का मूल क्या है।
कुत्र मणम मंगलम भवति या चंद्रशेखर का आसीत, चंद्रशेखर कौन थे? तो इस प्रकार से ये चार प्रश्न आपका था जिसका हिंदी में अनुवाद करके बताया है। अब देखिए इसका जब ये हिंदी में होगा तो इसका आप संस्कृत में आंसर मतलब कि आप उत्तर कैसे लिखेंगे। तो देखिए आपके सामने इस तरह लिखे हैं प्रश्नोत्तर संख्या आठ। पहले का आप लिखिएगा ज्ञानम सर्वत्र संभवति, यानी ज्ञान सभी जगह संभव है, यानी ज्ञान आप सभी जगह से क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। तो इसलिए इसके संस्कृत में क्या होगा, अनुवाद अनुवाद कर रहे हैं, इसका क्या होगा, उत्तर क्या होगा, ज्ञानम सर्वत्र संभवति, इस तरह लिखेंगे। अगला प्रश्न का उत्तर देंगे कि विश्वस्य स्रष्टा ईश्वर एक एव अस्ति इति भारतीय, ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा है इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति, तो ये दूसरे का आंसर हो जाएगा। फिर अगला है देखिए यहाँ पे क्या है कुत्र मणम मंगलम भवति, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, वरास्य मणम मंगलम भवति, ठीक है, इस तरह इसका आंसर देंगे। अगला है कि चंद्रशेखर का आसित यानी चंद्रशेखर कौन थे, तो इसका देखिए आप आंसर कैसे देंगे कि चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध, यानी चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त आसीत, यानी कि चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त थे। तो इस तरह आपको क्या करेंगे संस्कृत के आपको चारों का आंसर बता दिए हैं, आपको चारों में से किसी दो का ही आंसर देना है, तो आपके सामने चारों का आंसर आपको बता दिए, इसको जरूर आप याद कर लीजिएगा। समझ में आ गया। अब देखिए आपके सामने अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है, टोटल नौ नंबर का रहेगा। देखिए आपके सामने चार निबंध देगा और इस पर किसी एक पर ही आपको निबंध लिखना रहेगा। जैसे आतंकवाद कारण एवं निवारण पर लिख दीजिए, वृक्षारोपण पर लिख दीजिए, मेरा प्रिय कवि पे लिखिए, या इसके अलावा नारी सशक्तिकरण पे लिखिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या कीजिएगा, चलिए आपको एक पर निबंध लिख के बता देते हैं और इसको आप याद भी कर लीजिएगा और देखिए आप बोर्ड के एग्जाम में इस निबंध को कैसे लिखेंगे। देखिए प्रश्न उत्तर संख्या कौन सा है, नाइन का फर्स्ट वाला करें तो फर्स्ट वाला हो जाएगा। यहाँ पे लिखिएगा निबंध किस पे लिखना है, तो आतंकवाद कारण एवं निवारण पे आपको क्या लिखना है, निबंध लिखना है। देखिए कैसे लिखेंगे, पहले आप संकेत बिंदु लिखिएगा कि किस किस पॉइंट पर आपको क्या करना है, कि इसमें लिखना है, ठीक है। जैसे देखिए आतंकवाद क्या है, पहले यही हेडिंग बना लेंगे, आतंकवाद क्या होता है, आतंकवाद का प्रभाव क्या है, आतंकवाद का निवारण क्या है, क्या आतंकवाद का समाधान संभव है, आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है, इसका निष्कर्ष क्या निकलेगा। तो ये आप पॉइंट बना लीजिएगा। जिस तरह बता रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिख के आइएगा, एक नंबर भी आपका कटने वाला नहीं है। समझ में आ गया ना ये चीज़। देखिए पहला पॉइंट बनाइएगा, आतंकवाद क्या होता है, ठीक है। तो आतंकवाद क्या है, तो देखिए पाकिस्तान के द्वारा हमेशा भारत में कहीं ना कहीं आप क्या करते हैं, बम फोड़ देते हैं, क्या करते हैं सब कुछ, ये क्या हो जाएगा, एक प्रकार आतंकवाद के ही अंतर्गत आएगा। तो आतंकवाद क्या होता है, तो यहाँ पर लिखेंगे आतंकवाद एक ऐसी समस्या है जिसमें संगठित या असंगठित सदस्य हिंसा करते हैं, ठीक है। क्या करेंगे, हिंसा यदि करते हैं अपने देश में तो वह आतंकवाद के कटघरे में आता है।
ताकि वे अपने राजनैतिक, सामाजिक, धार्मिक या आत्मघात उद्देश्य को पूरा कर सके। तो ये पॉइंट अब आतंकवाद क्या है इतना आपको लिखना रहेगा, ठीक है। देखिए फिर आप अगला पॉइंट बनाइएगा, आतंकवाद का कारण क्या है। आतंकवाद के कारण विभिन्न हो सकते हैं, जैसे कि राजनीतिक कारण हो सकता है, सामाजिक कारण, आर्थिक असमानता, धार्मिक और जातिगत विवाद और भ्रष्टाचार। ये क्या होंगे, आतंकवाद के कारण सभी हो जाते हैं। जैसे आप भारत में देख लीजिए क्या है, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, जातिवाद, जातिगत विवाद, ये सभी क्या हो जाएंगे, भ्रष्टाचार, ये आतंकवाद के एक कारण हो जाते हैं। फिर अगला हेडिंग बना लीजिएगा आप लोग, आतंकवाद के प्रभाव क्या होते हैं, यानी कौन कौन सा प्रभाव पड़ता है। तो आतंकवाद के प्रभाव शामिल सुरक्षा समस्या, आर्थिक हानि, समाज की दुर्भावना शामिल हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप लिखिएगा आतंकवाद का निवारण आप कैसे कर सकते हैं। तो आतंकवाद के निवारण के उपाय में शिक्षा, समाज और आर्थिक सुधार, सुरक्षा सुदृढ़ करना चाहिए, ठीक है। अब देखिए क्या आतंकवाद का समाधान संभव है। देखिए यहाँ पे इसके बारे में क्या लिखेंगे, लिखेंगे हाँ संभव है, आतंकवाद का समाधान संभव है, लेकिन यह एक कठिन प्रक्रिया है जो सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक सुधार, ठीक है, आर्थिक सुधार की आवश्यकता है। फिर अगला हेडिंग बनाएंगे कि आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है। तो 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है, लिख लेंगे। फिर इसमें देखिए आपका निष्कर्ष लिखेंगे लास्ट में, इसका निष्कर्ष क्या होगा कि आतंकवाद एक भयानक समस्या है जिसे समाज और सरकार को मिलकर समाधान करना होगा। शिक्षा, सामाजिक सुधार, सुरक्षा और सहयोग से हम इस महामारी से निपट सकते हैं। तो ये था आपका आतंकवाद पर निबंध, कैसे आप आतंकवाद पर निबंध लिखेंगे, ठीक है, समझ में आ गया होगा। देखिए यहाँ पे आपका पूरा संपूर्ण पेपर हिंदी का समाप्त होता है, ठीक है, और यही पेपर आपको 2025 में देखने के लिए मिलेगा। आपको संपूर्ण पेपर का हल अदम बताएं, सभी क्वेश्चन को आप एक जगह पतली सी कॉपी बना के लिख लीजिए और इसे याद जरूर कर लीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का आप सभी को डिटेल में प्रत्येक पेपर को हल कराने वाले हैं। तो आप चैनल पर नए तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिए।